अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे bahria town karachi की करंट मार्केट और लास्ट थ्री मंथ की परफॉर्मेंस नंबर्स की बेसिस पे। housing associate हर तीन महीने बाद market report रेडी करता है, जिसमें लास्ट थ्री मंथ्स की परफॉर्मेंस को एनालाइज किया जाता है। हम आपको एक एक परसेंट वाइज बताएंगे कि कितना परसेंट ग्रो किया। अगर आपने किसी इन्वेस्टमेंट में आ, किसी परसेंट में इन्वेस्टमेंट की थी तो आपको उसका कितना अप्रॉक्स रिटर्न मिला अगर आपने उसको उस तीन महीने तक प्रॉपर्टी को परचेज़ करने के बाद होल्ड करके रखा। मेरा नाम उस्मान खलील है और आप देख रहे हैं housing associate, जहां हम करते हैं आपके घर के ख़रीदने के प्रोसेस को बहुत ही आसान। पहले तो जो लोग नए हैं इस चैनल के ऊपर वो ज़रूर इस नीचे दिए हुए चैनल को सब्सक्राइब करें। और थोड़ी सी आज मैं माज़रत ख्वाह हूँ कि थोड़ी सी डिस्टर्बेंस है, सामने वाली बिल्डिंग में भराई हो रही है तो थोड़ा सा आपको शोर आएगा। मैं अब आपको market report के हवाले से पहले बताता जाऊँ। ये जो हम market report बनाते हैं, क्योंकि housing associate फोकस करता है प्रोफेशनलिज्म को लेकर, तो इसलिए हमारी पूरी टीम हर तीन महीने इस पे काम करती रहती है। जो भी मार्केट के रेट्स आ रहे होते हैं, पाँच सौ प्लस जो ग्रुप्स बने हुए हैं बहरिया टाउन के, फेसबुक से निकाल निकाल के हम मार्केट को प्रॉपर एस्टिमेट करते हैं और उन बेसिस पे ये नंबर्स आपके साथ शो किए जा रहे हैं। और साथ ही साथ बहरिया टाउन की जो मैनेजमेंट है वहाँ से भी हमें अप्रिसिएशन मिलती है जब हम ये चीज़ें शेयर करते हैं। और अगर किसी कस्टमर को bahria town karachi की market report चाहिए तो नीचे दिए हुए लिंक पे क्लिक करें, आपको ये market report मिल जाएगी। अब आप अपनी स्क्रीन में देखिए, इस रिपोर्ट की स्टार्टिंग हमने bahria town karachi की टाइमिंग से की है। अक्सर लोगों को टाइमिंग्स के बारे में नहीं पता होता, तो बहरिया ऑफिस टाइमिंग इसमें बता दी गई है, ट्रांसपोर्टेशन सर्विसेज कौन कौन सी किस किस टाइम अवेलेबल है और उसकी फ़ी क्या है, और साथ ही साथ जो एमनिटीज़ हैं जिसमें थीम पार्क की टाइमिंग क्या है, डेंजू की टाइमिंग क्या है, उसकी टिकट क्या है, और कार्निवल के एरिया के साथ साथ सिक्योरिटी ऑफिस के नंबर्स भी आपको प्रोवाइड किए गए हैं ताकि आप लोग ये अपने पास रखें। अब हम बात करते हैं मेन प्लॉट्स के हवाले से। आ, सबसे पहले जो टॉप ट्रेंडिंग प्रेसेंट्स थे bahria town karachi के पिछले तीन महीने के अंदर, 125 गज़ में अगर बात की जाए तो precinct 61, 62, 15A, 15B और bahria greens, ये पांचों प्रेसेंट सबसे ज़्यादा यहाँ पर ट्रेडिंग हुई है। यहाँ पर आप ट्रेडिंग को कह सकते हैं कि जो लोगों ने ख़रीदे भी हैं, बेचे भी हैं और सबसे ज़्यादा डिमांड भी, भी यही चीज़ रही गई है। और आप इसमें नोट करें, नॉन डेवलप्ड एरिया ही है सारे के सारे परसेंट। डेवलप्ड एरिया में उस तेज़ी के साथ रेट नहीं बढ़ा जिस तेज़ी के साथ इस नॉन डेवलप्ड एरिया में रेट में इजाफ़ा हुआ है।
अब आप साथ में देखिए 250 गज़ में 250 गज़ में जो मोस्ट ट्रेंडिंग रहा है वो परसेंट तीस, परसेंट बत्तीस, परसेंट बाईस और परसेंट चौंतीस। ये भी आप देखेंगे जो एंड के परसेंट्स हैं ढाई सौ गज़ के, वहाँ पर ज़्यादा ट्रेडिंग हुई है, वहाँ पर ज़्यादा डिमांड हुई है और वहीं के रेट ज़्यादातर बढ़े हैं। और साथ ही साथ सब के सब, खैर इसमें आ, मैं नॉन डेवलप्ड तो नहीं कहूँगा क्योंकि ये परसेंट सारे रेडी थे, लेकिन जो आखिरी के परसेंट थे क्योंकि उनके रेट में काफ़ी डिफरेंस मौजूद था, तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा रेट में इजाफा देखा गया है। और अब आप 500 गज़ देखिए, 500 गज़ में बहरिया गोल्फ हमेशा से इस ज़ेर बहस रहा है कि इसके रेट कब बढ़ेंगे, लेकिन इन तीन महीनों में बहरिया गोल्फ में सबसे ज़्यादा ट्रेडिंग देखी गई है 500 गज़ के प्लॉट में रहते हुए। प्रेसेंट तैंतीस और प्रेसेंट सैंतीस, ये तीन परसेंट्स हैं जहाँ पर लोगों ने ज़्यादातर डिमांड की है, लोगों ने बाइंग सेलिंग यहाँ पर की है। परसेंट उनतीस भी था, लेकिन कंपैरेटिवली जो ज़्यादातर हुई है वो ये तीन परसेंट थे जहाँ पर लोगों ने सबसे ज़्यादा बाइंग सेलिंग की है। अब आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं ये करंट मार्केट प्राइसेस जो हैं वो सारे हर परसेंट की 125 गज़ की अलग से बताई हुई है, 500 गज़ की अलग, 250 गज़ की अलग, तो ये आप अपनी स्क्रीन पे देख लीजिए। अब मैं आपको इन सब परसेंट के 125 गज़ के कंपैरेटिवली ग्राफ वाइज बताता हूँ कि एक्चुअली अगर आपने इन्वेस्टमेंट की हुई थी तो कितना चेंज आया। हमने पहले अगस्त सितंबर में आपको बताया कि ऑन ग्राउंड में जिन लोगों की इन्वेस्टमेंट थी उस टाइम 20 परसेंट का चेंज आया था, अनडेवलप्ड में आपका 10 परसेंट आया था और आउट ऑफ बाउंड्री में तो कोई चेंज ही नहीं था। लेकिन इस दफ़ा अक्टूबर से दिसंबर तक की जो आपकी जो चेंज आया वो आप ऑन ग्राउंड प्लॉट्स पे सिर्फ 35 परसेंट का चेंज आ सका। जो नॉन डेवलप्ड एरिया है, जैसे मैंने ऊपर आपको टॉप ट्रेंडिंग में बताया भी, नॉन डेवलप्ड एरिया में 110 परसेंट का चेंज देखा गया है और आउट ऑफ बाउंड्री वैसे के वैसे ही रेट रहा है, उसमें कोई चेंज नहीं आ सका। अब आप अपनी स्क्रीन पे ये भी देख लें, आ, मैंने इंडिविजुअल परसेंट वाइज भी परसेंटेज में बता दिया है कि जैसे ali block 35 परसेंट में इजाफा देखा गया, 10 बी में 60 फ़ीसद से इजाफा हुआ, 11 बी में 53, तो ये सब आप देख लें। लेकिन जो मेन चीज़ है जो मैंने आपको बताया कि नॉन डेवलप्ड एरिया में ज़्यादा हुआ, 15 ए, 15 बी, 23, 24, ये सब आप देख सकते हैं, यहाँ पर इजाफा बहुत ज़्यादा देखा गया है रेट में। अब आप 250 गज़ में देख लें, 250 गज़ के जो लास्ट थ्री मंथ जो अगस्त से सितंबर तक के थे उसमें 20 परसेंट का इजाफा था ऑन ग्राउंड में, जो अनडेवलप्ड एरियाज थे उसमें 10 परसेंट था और आउट ऑफ बाउंड्री वाले 0 परसेंट था। लेकिन जब इस तीन महीने की बारी आई तो इस तीन महीने के अंदर जैसे 125 गज़ में नॉन डेवलप्ड एरिया में लोगों ने ज़्यादातर बाइंग की, सेम यहाँ पर भी आपकी आ, लोगों ने जो बाइंग की वो नॉन डेवलप्ड एरिया में ऑन ग्राउंड 30 परसेंट तक का लोगों को प्रॉफिट मिला इस तीन महीने में। आ, जो अनडेवलप्ड थे उनको 100 फीसद तक उनको मुनाफा मिला और आउट ऑफ बाउंड्री वाले सेम अपने रेट के ऊपर रहे।
और फिर आप precinct वाइज भी देख लीजिए, precinct वाइज precinct वन छः आठ अट्ठाईस परसेंट तीस परसेंट ये सब देख लें। लेकिन जो बत्तीस था चौंतीस था उसमें आप देख लें कितना कितना परसेंट, अस्सी सेवेंटी सिक्स, ये सब आप चेंज देख सकते हैं। 500 गज़ में बात करें तो 500 गज़ में भी ऑन ग्राउंड में 25 परसेंट इजाफा था, अनडेवलप में 10 परसेंट था, लेकिन इस दफ़ा अक्टूबर से दिसंबर तक में ऑन ग्राउंड 20 परसेंट में इजाफा हुआ, अनडेवलप में 60 परसेंट और आउट ऑफ बाउंड्री में आ, कुछ भी नहीं। precinct वाइज भी इसमें सारे आपके मेंशन हैं। आपका जिस precinct में है आप देख सकते हैं कि अगर तो आपने होल्ड किया, ये नहीं कि आपने नवंबर के मिड में लिया हो और आप कहें दिसंबर के एंड में मुझे तो इतना प्रॉफिट नहीं मिला, ऐसी नहीं बात हो रही। अगर तो आपने उन लास्ट थ्री मंथ्स में अगर आपने प्रॉपर्टी को होल्ड किया है तो उस पर्सपेक्टिव से ये रेट आपके सामने है। बाकी अब आपके सामने विलास के आ गए। विलास की भी मैंने इंडिविजुअली आपको बता दिया, इकबाल विला, इन सब के भी इस टाइम करंट मार्केट रेट क्या है। उसके बाद आप 200 गज़ और 235 गज़ के भी अलग से मैंने बता दिए कहाँ कहाँ पर 235 गज़ जो कि precinct इकतीस है उसकी बात हो रही है, ये आप ये देख लें। अदर विलास वाला जो पेज है उसके अंदर sports city villa, paradise villa, 500 गज़ के विला, बहरिया हिल्स, या जो लोगों ने precinct वन में 250 गज़ के बनाए हुए हैं, छः में 250 गज़ की, तो उनकी क्या वैल्यू है वो भी यहाँ पर मेंशन है। विलास में भी इंडिविजुअल precinct वाइज भी मेंशनड है कि उनमें कितना कितना इजाफा देखा गया है, तो वो भी आपके सामने स्क्रीन पे है। फिर अपार्टमेंट की प्राइसेस भी इसी तरीके से देखी गई हैं, इनर आउटर बहरिया अपार्टमेंट कितना कितना चेंज आया ये सब आपके सामने। कमर्शियल की जहाँ तक बात की जाए, कमर्शियल में भी अच्छा खासा चेंज देखा गया है, काफ़ी ज़्यादा लोगों का रुझान रहा है। बहरिया भी अभी इस टाइम जो फोकस कर रहा है वो कमर्शियल के ऊपर फोकस कर रहा है, तो जो कमर्शियल के नए बायर्स हैं उनके लिए बहुत अच्छा मौका है कि वो लोग कमर्शियल bahria town karachi में अपनी इन्वेस्टमेंट कीजिए और यहाँ से प्रॉफिट अपना ले सकते हैं। रेंटल वैल्यूज़ भी मैंने इस रिपोर्ट में मेंशन की हुई है कि अपार्टमेंट्स की rental values two bed, three bed, four bed कहाँ पर अभी करंट वैल्यू चल रही है, विलास की जो रेंटल वैल्यू है और ऑफिसेज की रेंटल वैल्यू है वो भी आपकी मेंशनड है। प्राइवेट बिल्डर्स के आप इस पेज पे देख सकते हैं ऑफिसेज, अपार्टमेंट और शॉप्स, इनकी पर स्क्वायर फीट रेट ये लोग क्या अभी इस टाइम करंटली ये लोग चार्ज कर रहे हैं कि अगर आप इनके अलावा भी किसी और से लेते हैं, ये मैंने सिर्फ गिनती के कुछ लोगों के मेंशन कर दिए, ये ज़्यादातर नोन है इसलिए मैंने मेंशन कर दिया। अगर आप किसी और से भी ले रहे हैं तो आप रेट को कंपेयर कर सकते हैं, आया आपको मार्केट रेट पे चीज़ मिल रही है या नहीं मिल रही, आप इसमें ये भी देख लीजिए।
Sold properties in recent days वाला जो पेज है, इसमें एज़ पर जैसे मैंने आपको बताया था कि ग्रुप्स में मैंने देख देख के ये डाटा सारा गैदर किया है, तो जो जो प्रॉपर्टीज़ सोल्ड आउट हुई हैं वो सारी अप्रॉक्स मतलब सीरीज़ वाइज मेंशन की हुई है, वो कितने तक में सोल्ड आउट हुई है वो भी आपके सामने मेंशन किया हुआ है। बाकी अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर की जितनी भी न्यूज़ आई हैं वो सारी की सारी इसमें मेंशन की हुई है। अगर आपने कोई एक भी ऐसी इंफॉर्मेशन मिस आउट कर दी हो तो आप यहाँ से भी देख सकते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने ये market report इसको काफ़ी ज़्यादा स्टडी किया होगा। अपने प्रेजेंट को देखते हुए आप एनालाइज कीजिए कि आपने कितना प्रॉफिट गेन किया है। बहरिया की मार्केट फ़िलहाल बहुत ही ज़्यादा लास्ट ईयर बहुत ही अच्छा रहा। आ, सारे जो ट्रेंड्स थे वो अपवर्ड थे, डाउनवर्ड कुछ भी नहीं था। मैं उम्मीद करता हूँ आने वाला साल भी जो अगले तीन महीने की रिपोर्ट होगी वो भी इसी तरह अपवर्ड ट्रेंड में ही होगा। अगर मार्केट में थोड़ी सी करेक्शन भी आई तो आ, कोई बात नहीं, इतने प्रॉफिट के बाद अगर थोड़ा सा रेट डिप भी होता है तो कोई मसले की बात नहीं है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग बहरिया के ऊपर इसी तरह अपना ट्रस्ट रखेंगे और बहरिया में इसी तरीके से इन्वेस्टमेंट करते रहेंगे। आप लोग ज़रूर नीचे दिए हुए चैनल पे सब्सक्राइब कीजिए। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। खुदा हाफ़िज़।